गोडियूनिंग प्रेंट्स, मैसल्फ आरके, यूर मोस्ट वेलकमान माई यूटूब चैनल आरके एक्जाम क्रानिकल, आप सभी लोग का हमारी इस चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत हैं, ये वीडियो इस्पेशली उन इस्टूडेंट्स के लिए है, जो यूपी-पी की त लेखिए और समझिये कुछ बहुत ही इंपॉर्डेंट टॉपिक्स के बारे में हम बात करने जा रहे हैं, आप इस चिसको समझिये पहले, बहुत ध्यान से समझिये जितने पी सीरियस कंडिडेट हैं, जो की यूपी-पी की तियारी करना चाह रहे हैं, या लगे हुए हैं, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्डेंट वीडियो होने वाला है, सबसे पहले तो मैं यह बता दू कि जो यह हमारा चैनल है, इस पे मैं मैं बढ़ाता हूं, मैं इसमें यूपी-पी का मैस पढ़ाऊंगा, जो की आज नहीं कल से सुरुआत करूँगा, लेकिन आज में कुछ स्लेवर्स के बारे वे इसक क्या करना है, और किन चीज़ों को आपको बहुत ध्यान देना, तो बहुत ध्यान से आप समझ़ें सारी बातों को, तो सबसे पहले धिखेगा कि जो स्लेवर्स है, हमारा किसका, यूपी-पी, यूपी पुलिस काश्टेवल, जो 2002 में, जिसकी व कर देना चाहता हूं कि जो इसका मैस का जो सलेवस है तो पूरा आप देख रहे हैं अपनी आप में पूरा लगबग कंप्लीट है लेकिन बहुत जो लेबल होगा वह लेफल बहुत हाई लेबल नहीं होगा अगर जो भी students math को जानते हैं जो कुछ भी जानते हैं थोड़ा करने की जुरूरत है तो दिखिए सबसे पहले है क्या कि क्या क्या आएगा जो आपका पेपर होगा वह आपका छार सेक्सन का होगा यहां से समझेगा जर्णल हिंदी आएगा कितने कोश्चन होंगे उसके 37 पूस्चन होंगे उसके बाद समझेगा फिर एक जनल नालेज आएगा जनल हिंदी आप समझ रहे हैं समान ली हिंदी ये आपका समान ग्यान समान ग्यान में बहुत सारी चीज़ें आती हैं जैसे जब जनल नालेज की बात करते हैं उसमें हिस्ट्री है जगर्फी है जनल नालेज है मतलब समान उसमें सारी जीजे पूछी जाएंगे चाहे वह स्पूर्ण से रिलेटेड हो बात समझ रहे हैं चाहे साइंस के जो कॉमन प्लास 10 लेवल तक की जो साइंस होती है उससे साइंस में भी उसमें पीजिस कैमेस्ट्री बाइलेजी सारी चीजे समान के गयाने में सारी चीजे आ जाती है जो आपका जनल नालेज में आता है उसका थर्टी एट कोश्चन होगा और जो नेमेरिकल एंड मेंटल एबिलिटी टेस्ट होगा जो कि मैतमेटिक से थर्टी एट होगा इसके बारे में हम पढ़ाएंगे कि उसी का से लिए रसिया में 30 फंटर तो सब तूटल नमबर्ट पूश्चन आपका होगा 150 कि टाइम इस ग्रद़ा ओपंव तो नमबर्ट यू झतने में यह फू पतला तो मतलब जैसे बात समझें प्सक्राइब द्हान से आपने एक कोशचिन किया 2 है दूसरा किया बाकि सब गलत कर दिया, सब गलत कर दिया, ए भी गलत किया, ए भी किया, सब चार गलत कर दिया, बास समझे है, चार आपने क्या कर दिया, गलत कर दिया, तो मिला जिला के सब आपकर क्या हो गया, बैलेंस हो गया, बास समझे है, बास समझे है, बतर चार कोश्चन आपने एक सह कि चार गलत किया तो जो एक सही था वो सब लेके बैलेंस हो गया तो कोशिस यह इसमें होनी चाहिए जो भी एकजान नेगाटिव मार्किंग के होते हैं कोशिस इसमें होनी चाहिए कि जो चीजें आप सबसे पहले तो जो एकदम स्योर हो जैसे जब नंबर आप कोश्चन साते कोशिस करें की स्कुर्ट से पहले स्कूर करें उसकAyters कि सब्सक्राइब्स करें होनी चाहिए ऐसा नहीं की सुरू खाम और जरूरी यह नहीं है कि आपने पहले से स्टाड किया दिक्कत यहां भी आती है अभी मैं उसके बाद में डिस्कसिन करूंगा पहले मैं बता देता हूं तो आप देख रहे हैं फिफ्टी कोश्चन रहेंगे टोटल 300 मार्क सा रहेगा और नमबर आप कोश्चन आप समझ गए अब आपको जो मैंस में जो में इसमें आपको पढ़ना क्या क्या है मैं वह बता देता हूं नमबर सिस्टम जिसको आप हिंदी में कहते हैं कि संख्या पद्धति बोलते हैं सिंप्लिकेशन जिसको आप सरली करण कहते हैं सरली करण आप लिख सकते हैं यह आप सिंप्ली लासा मासा लगुत्तम और महत्तम और मासा करते हैं डेसिमन और फ्रेक्षन दसम्न ओर भिण बहुत आसान है दसम्न फ़िण है यह भी आपका है से रहिज को अनुपात कहते हैं बहुत कमन कमन कुएस्छेंगा परसंटेज मतलब प्रतिशत हैं में प्रतिस्द और किया बट्टा मतलब जिसको खूड़ बोलते हैं कि लाब और हानी एक निहान की में सहरे में नें पढ़ना और मैं इसको सब्सक्राइब ग्रातना है क्योंकि में इस में सिर्फ मैं साथ या कार और समय जो भी आपका लीजे यह देख रहा है इस साधारण भेय और चक्रमिर्धिवा इसे लिए इस जिसको आप बोलते हैं कैसे लिन वinky में कुझा हिंदी में बोलते हैं मतलब सब्सक्राइब इसका मतलब दूरी यह आपको पढ़ना का मतलब छेत्रमिती को सब्सक्राइब इसका यह मतलब नहीं है कि खाली आपके मैंसुरेशन में सब पढ़ना पड़ेगा जैसे वर्ग है इसको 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 आप बोलते हैं फिर आयत है फिर ट्रेंगल है मतलब पिर भुज है फिर सारे कोडिलेटरल है और फिर उसके बाद वालूम का जीतना भी होता फार्मुला फ क्रəuencia गए अब कि द00 की कोई आ लिए एदा इसे से कॉशन में दे कि आधा हुला करसि कि यह क्या करते हैं कि वह यह उपर से यह ऊए थ BBC या तो नहीं कर सकते हैं बिल्कुल नहीं हो सकता है आपने पर वाला पड़ा बना दे मतलब यह हुआ कि सभी से कुछ ना कुछ आएगा लेकिन हो सकता किसी से दो चार इक्स्ट्राइब ज्यादा आजाए तो यह चीज़े प्राब्लम होती है तो आपको पढ़ना सब पढ़ेगा इस आपने देखा पूरा अभी मैं सुरुवार करूंगा यहां से स्टार दिकते कहां आती है जवाब कुछ पढ़ने के बाद जवाब पेपर देते हैं तो कहां कहां प्राब्लम आती है मैं उसके बार मैं आपको बता रहा हूं दिकत कहां से हो इस सबसे पहले होता क्या जैसे पेपर मिला आपको आपने फस्ट पेश को ओपिन किया और पहला कोश् पहले दूसरे पर टाइम रहता तो मतलब कि इसकिप कर जाए चोड़ दीजिए मगर छोड़े रहे हैं दिमाग में रखते रहे हैं कि हमने कौन पहसा चोड़ा है वह तो पता चलता है तो आप 10 से स्टार्ट कर दीजिए तो जैसे ही आप में दसमा देखा हो आपको आ रहा है सपोस्पोस करिए तरह समा फिर हो सकता है ग्रामा भी आपको जाए लेमेंटर लागाने लगेंगो उसके बाद ताब उतनी प्राब्लम नहीं आई होता क्या कभी कभी स्टार्टिंग म होते हैं थिल आप मैंनेंजर नहीं कर पाते हैं और छीजें बढ़ो जाती हैं तो कोशिस होनी चाहिए कि जैसे पहला कोस्टियन आये वहीं से आपको इनर्जिटिक रहना पुरा इनर्जी के साथ लगना और सभरल कि पहला दूसरा तीसरे की बात नहीं नहीं या सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें निकालो समझ में आएगा 150 क्या है ठीक है टाइम कितना जल्ली बता दीजिए दो घंडे मतले में 120 मिनिट कैंसिल कर दो तो किसी से नंबर से होगा हां यह आ गया मतलब वन प्वाइंट टू सम्तिंग करके ऐसे आएगा 25 करके ऐसे अब आप बता हुई कि लगबग एक मिनिट कुछ सेकंड मिलेगा एक कोस्चन पर एक मिनिट कुछ सेकंड देखो जी जो जा हिंदी और यह है क्योंकि आपको आपको आ रहा है तो हो सकता है आपकी एक मिनिट के अंदर में कही कोस्चन मतलब दो तीन निप्टा दें दिक्कत नहीं होगी लेकिन रिजनिंग का अगर कोई कोस्चन आप सौन कर रहे हैं उसको सेट कर रहे हैं तो उसमें टाइम लगेगा अब वो प्रैक्टिस प अंदर में कर रहे होगी एक मिनिट से ज्यादा ले ले रहे हैं मैं इसके बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे सब तो नहीं लेकिन कुछ बहुत जो प्रैक्टिस किया होगा उसके लिए हो सकता है एक मिनिट के अंदर में सौन कर लें लेकिन मैं के ऐसे भी बहुत हुआ Safe काल तो कहने का मतलब कि क्या का करता है तो दीरे दीरे थाइम कम होता है इस वचा को से कौसिश रहने हों चाहिए कि आपको अब आप समझें यह मेरा पताने का में आक हुआ कदा जै कि आपको कोई वी जैसे कि कि सबसे time-taking mass ही होता है, mass में आपको जो इसका mainly जो आपको concept पता है, जो general method है, वो आपको पता होना चाहिए, जो simply आप जानते हैं, मतलब concept के साथ, कि हाँ इसको इस तरीके से लगा देंगे, चाहे एक मिनट लगे, चाहे एक धंटे लगे, लेकिन उसके साथ साथ आपको कुछ question के sort tricks भी पते होनी चाहिए, यह जो sort tricks है, यह real में काम करता है, हर जगा नहीं करता है, लेकिन यह कहीं कहीं आपके calculation को बचाता है, हंड़िट परसेंट बचाता है, ऐसा नहीं है कि स्कायोज नहीं है, बोलते हैं कि sort tricks की चक्कर में पढ़े रहों फिर पता चला कुछ नहीं है, यह भाई कहीं कहीं काम करता है, स्यूर करता है, जैसे आप कोई calculation करते हुए जा रहे हो, हो सकता है कहीं ऐसा system हो जहां साट्रिक्स आप जानते हूं, और बहुत लंबा calculation करनी के बजाए बहुत जल्दी आप निकल जाए, पढ़ाएंगे जैसे में तो बताएंगे कैसे कहां पे आप general method यूज कर रहे हैं, और मैं आपको बता हूं, हाला याद तो रहेगा आपको जो जो आपका concept है, जो आपने बहुत दिनों से सीखा है, वही आपके साथ exam में रहता है, और बहुत practice किये हैं, तो push question के sort tricks रहते हैं तब आप जाके generally सारा question कर ले जाते हैं, most of the question आप attempt करते हैं, लेकिन अगर इन दोनों में से general method तो compulsory वह तो आना ही चाहिए, मतलब वो concept जो आपके पास खुद का बना हुआ है, वो तो आपके पास होना ही चाहिए, ये थोड़ा साथ साथ रहेगा, तो आप success हो जाएंगे, बास समझें, तो कैसे time को बचाएं, कैसे time को, मतलब paper के recording लेके चलें, तो वो चीज़े different करता है, तो friends, जितने की लोग हमारी video को देख रहे हैं, मेरा उनसे request है, क्योंकि मैं मैं मैंस की class लोंगा, तो मैंस की पुरा syllabus है, ये चीज़े मैंने यहाँ लिख रखा है, और हाँ एक चीज़ और बताते हैं, मेरे कुछ video है, वो इस पेसली UPP के नहीं है, वो है किसके मैं बता देता हूँ, आप जहां से समझेगा, जैसे CGL हुआ, ठीक है, CGL आप जाने है, SSE का जैब करता है, उसके बाद जाहे हो, बैंकिंग का हो, या railway का हो, ठीक है, या CDS का हो, ये ज पड़े होते हैं, उसके मेरे बहुत सारे videos पड़े हुए है, आप जाएगा हमारे playlist में देखिएगा, वहां बहुत सारे चीज़ें आपको सीखने के लिए मिलेंगी, ऐसा नहीं मेरे बहुत सारे इसमे वीडियो पड़े हुए, लेकिन इस पेसली जो है, मैं ये classes जो start कुणकि मैं बता रहो हुने कि इसका math जिसको नहीं है इसके लिए बहुत बड़ी चीज़ें लेकिन जिसको आती है इसके लिए बहुत बड़ी चीज़ें पलतीजाई देनीकी प्रकुल कई लहां मुटि इतक हमारे आपको अए जानके प्रक्ष मेंद जैसा भी होगा एक्जाम जब होगा उससे कोई मतलब नहीं है लेकिन अगर में आप इसकी त्यारी कर रहे हैं तो चीजों को अभी से ही सीखते रहें तो कल के वीडियो में मैं नमबर सिस्टम से स्टार्ड करूंगा और इस में क्या क्या कैसे कैसे पढ़ना है उसके बारे में डिसकसन करूंगा आपके साथ तो आई हो आप बात को समझ रहे हैं और हाँ अगर जितने भी आखिर दोस्त हैं जो भी आप के साथ UPP की त्यारी कर रहे हैं और वो चाहते हैं देखो एची सीधे समय लो कोई गैरेंटी नहीं है कि सिट्फ क कोई गैरेंटी हम नहीं है कि सेलेक्षन मेरा काम इसरे है कि बता देना पढ़ा देना अप你 कि आनते दो आप मेरेंट करते हैं तो आप सेलेक्ट लिए सकता है किसी का कोई contribution होता सारा का सा जो भी हाँ हमारा गाइड हम बता सकते हैं जितना जानते हैं हम सीखा सकते उते ही जुदों के बारे में बताएंगे करना आपको भजब तक आप नहीं करेंगे आप नहीं सक्से व्य rhius करें आवेonent vendors को सब्सक्राइब करेंगे और हाँ अगर आप देखना चाहते हैं तो जा करके हमारे प्लेडिश थे बहुत सारे वीडियो ऐसे पढ़े हुए है थोड़ा समय ने कहा है ने को सीजिए लिए सारी चीजों के लिए और जब आप थोड़ा हाई डेवल की चीजों को समझ के पढ़त सेयर करना बिल्कुर मन भूलिए नेक्स्ट वीडियो में हम नंबर सिस्टम के साथ आप से मिलेंगे जब तक के लिए धन्यवाद थैंक्यू सो मुझ जाहिंद